हेलो एवरीवन, मैं हूं सचिन और आप सबका बहुत बहुत स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पे, जहां हम लोग देख रहे हैं वेबसाइट डेवलपमेंट विद PHP। और इस वीडियो ट्यूटोरियल में हम लोग देखने वाले हैं कि किस प्रकार से हम लोग अपना वेब पेज में डेट डिस्प्ले करवा सकते हैं। ठीक है, तो डेट डिस्प्ले करवाने के लिए हम लोग डेट फंक्शन का यूज़ करेंगे। ठीक है ना, देखिए सिंपल है बहुत। यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ इको और उसके बाद यहाँ पे डेट और फिर ब्रैकेट ओपन क्लोज, और इसके अंदर में अलग-अलग तरह का फॉर्मेट देना होता है। फॉर्मेट, फॉर्मेट मतलब क्या, देखिए जैसे कि अगर मैं यहाँ स्मॉल डी लिखूं तो ये जो स्मॉल डी है ना, ये मेरे को क्या देगा, ये मेरे को जीरो वन से लेके थर्टी फर्स्ट नंबर तक देगा। जीरो वन से लेके थर्टी फर्स्ट मतलब जैसे कि एक तारीख, दो तारीख, तीन तारीख, तो इसमें ये जीरो वन जीरो टू उस प्रकार से देगा। जैसे कि अभी ये मेरे को करेंट डेट देगा, तो आज का डेट 28/11/2021 है, तो ये मेरे को 28 रिटर्न करेगा। मैं आपको दिखाता हूँ, ये ब्राउज़र में मैंने पेज ओपन करके रखा है। जैसे मैं यहाँ पे रिफ्रेश करूँगा तो देखिए मेरे को 28 दे रहा है, ये आज का डेट है। उसी प्रकार से मैं एक काम करता हूँ, यहाँ पे डॉट और यहाँ एच आर टैग का यूज़ कर रहा हूँ ताकि एक लाइन आए। कॉपी एंड पेस्ट। अभी यहाँ पे देखिए मैं क्या यूज़ करने वाला हूँ, मैं यहाँ पे जे यूज़ कर रहा हूँ, मतलब जे लिख रहा हूँ। तो जे से क्या होता है, जे भी सेम काम करता है, मगर जे में क्या होता है कि जैसे यहाँ पे zero one zero two zero three इस प्रकार से ये रिटर्न करता है ना, मगर इसमें वन टू थ्री ऐसे ही रिटर्न करेगा, बस यही फ़र्क है। अगर मैं अभी वापस में ब्राउज़र में लेके जाऊं तो मेरे को यहाँ 28 ही देखने को मिलेगा, ये देखिए इस प्रकार से। तो ये तो था किस प्रकार से हम लोग पर्टिकुलर डेट लेंगे, मतलब सिर्फ डेट मतलब उस दिन कितना तारीख है वो हम लोग को मिल रहा है। अब उसके बाद भी तो होता ना, मंथ भी तो हम लोग को दिखाना पड़ेगा। तो मंथ के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं, देखिए यहाँ पे echo date bracket open close, मैं इसी को कॉपी जो किया उसी को मैं पेस्ट कर देता हूँ। और यहाँ पे मैं एम लिख रहा हूँ, ठीक है। अभी मैं एम लिखूंगा तो मेरे को क्या होगा कि नंबर में ये रिटर्न करेगा, मतलब जीरो वन से लेके मेरे को ट्वेल्व तक देगा। जैसे कि अभी क्या है कि नवंबर चल रहा है तो मेरे को ये इलेवन रिटर्न करेगा। मैं आपको दिखा दूं, देखिए इलेवन दे रहा है। उसी प्रकार से अगर इसी चीज़ को मैं यहाँ पे फिर से पेस्ट कर देता हूँ और मैं अगर यहाँ पे एन लिख दूँ तो ये भी मेरे को इलेवन ही रिटर्न करेगा, मगर इन दोनों में फिर से वही फ़र्क होगा कि यहाँ पे जो जीरो लगता था सिंगल नंबर के साथ वो नहीं लगेगा। यहाँ पे ये zero one, zero two, zero three इस प्रकार से मेरे को देगा जब भी सिंगल डिजिट नंबर आएगा, मगर ये वन टू थ्री इस प्रकार से ही देगा। मैं एक बार दिखा देता हूँ यहाँ पे, देखिए इलेवन ही देखने को मिल रहा है। उसके बाद अगर हम लोग यहाँ पे कैपिटल एफ लिखेंगे तो ये मेरे को पूरा का पूरा जो मंथ है ना वो रिटर्न करेगा। देखिए मतलब मैं यहाँ एक बार रिफ्रेश करता हूँ, देखिए नवंबर, मतलब फुल मंथ का नाम डिस्प्ले करेगा ये, फुल मंथ नेम। अगर हम लोग को चाहिए तो हम लोग एफ का यूज करेंगे। उसी प्रकार से मान लीजिए कि अगर आपको हाफ मंथ का नाम चाहिए, ठीक है, तो मतलब शॉर्ट में चाहिए तो कैपिटल एम लिखिएगा। देखिए कैपिटल एम अगर मैं लिख देता हूं और फिर यहाँ जाता हूं और रिफ्रेश करता हूं तो देखिए एन ओ वी मतलब शॉर्ट में मंथ का नाम दिखाना। तो यहाँ मैं लिख देता हूँ S H R T short month name. उसी प्रकार से अगर अब हम लोग ईयर देख लेते हैं, हम लोग डे देख लिए, हम लोग मंथ देख लिए, तो ईयर के लिए क्या होता है कि अगर मैं कैपिटल वाई लिखूं और उसके बाद मैं यहाँ पे अगर आपको दिखाऊं तो देखिए यहाँ पे क्या हो रहा है, पूरा का पूरा ईयर चल दे दे रहा है मेरे को। जैसे अभी 2021 चल रहा है तो यहाँ पे मेरे को 2021 पूरा दे रहा है, ठीक है। तो यहाँ मैं लिख देता हूँ 2021, इस प्रकार से ये ईयर रिटर्न करेगा, है ना। और अगर मैं यहाँ पे स्मॉल वाई लिख दूं तो ये मेरे को किस प्रकार से रिटर्न करेगा, शॉर्ट में करेगा। जैसे अभी 2021 चल रहा है तो ये मेरे को 21 देगा, 2022 में मेरे को 22 देगा, ठीक है। तो मैं यहाँ जाता हूँ और इसको रिफ्रेश करता हूँ तो देखिए अभी ये मेरे को क्या दिया, 21 दिया, 2021 नहीं दिया, ठीक है। उसी प्रकार से हम लोग चाहे तो वीक है ना, वीक का नंबर भी, वीक भी हम लोग उठा सकते हैं, मतलब डेज जो 7 दिन होता है तो उसको हम लोग किस प्रकार से ले सकते हैं। देखिए अगर मैं यहाँ कैपिटल डी लिख दूं तो ये मेरे को क्या करेगा, वीक डेज देगा, week days in S H O R T short, मगर वो शॉर्ट में देगा, ठीक है। देखिए एस यू एन, आज संडे है तो ये मेरे को एस यू एन दिया है ना। अगर मान लीजिए पूरा का पूरा संडे अगर कहीं पे प्रिंट करवाना चाहते हैं आप फुल फॉर्म में, तो उसके लिए आपको एल का यूज करना होगा। तो ये क्या करेगा, एक बार मैं दिख-, दिखा देता हूँ। तो देखिए पूरा का पूरा संडे प्रिंट कर रहा है। और एक बार हम लोग यहाँ जाते हैं, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ वीक डेज इन फुल, ठीक है। उसी प्रकार से अगर आप नंबर में देखना चाहते हैं, जैसे कि one two three four five, तो यहाँ पे मेरे को कैपिटल एन लिखना होगा, तो ये नंबर में देगा मेरे को। और साथ ही साथ यहाँ पे अगर मैं डब्ल्यू लिख दूँ तो भी ये नंबर में देगा मेरे को। देखिए यहाँ पे अगर मैं जाऊँ और रिफ़्रेश करूँ और फिर अगर इसको नीचे में ले जाऊँ तो यहाँ पे 47 और यहाँ पे 7 आ रहा है। एक मिनट, 47 कहाँ? अच्छा ये वीक वाला मैं डब्लू जो कैपिटल डब्लू जो है इसको मैं हटा देता हूँ और सिर्फ एन जो लिखा हूँ ना मैं उसी के ज़रिए मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पे। तो खाली अगर कैपिटल एन हम लोग लिखेंगे तो देखिए यहाँ पे सेवन दिखा रहा है, ठीक है। डब्लू में कुछ प्रॉब्लम आ रहा है वो हम लोग बाद में देख लेंगे कभी। उसके बाद में और भी कुछ वर्ड्स है वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। जैसे कि अगर डेट लिख के मैं यहाँ पे जेड लिख दूँ तो ये मेरे को क्या रिटर्न करेगा, ये मेरे को total number of days up to date, up to date मतलब अभी तक जो डेट है उसके अनुसार टोटल कितना दिन हुआ है वो रिटर्न करेगा। देखिए मैं दिखा देता हूँ यहाँ पे, एक बार इसको मैं रिफ्रेश करता हूँ तो देखिए जैसे कि 365 डेज होता है, मगर अभी ये मेरे को कितना दिखा रहा है, 366 डेज हुआ है। मतलब अभी जो साल शुरू हुआ था तो वो साल का इस डेट तक three six, three thirty three one date है ये। उसी प्रकार से डब्लू अगर मैं यहाँ लिखूं और डब्लू लिखूं अगर मैं, तो यहाँ पे display total number of week अगर हमको देखना है टोटल नंबर ऑफ वीक कितना हुआ है अब तक डेट से, total number of week up to date, और रिफ्रेश अगर हम कर देंगे तो देखिए यहाँ पे 47 दिखा रहा, मतलब अब तक कितना वीक हो चुका है इस साल का, 47 वीक्स हो चुका है, ठीक है। उसी प्रकार से अगर हम लोगों को अगर डिस्प्ले करवाना है कि display number of days present in a current month, इस मंथ में कितना अगर डेज है ये अगर हम लोगों को देखना है तो हम लोग क्या करेंगे, तो हम लोग यहाँ पे टी लिखेंगे, ठीक है। और यहाँ पे मैं लिख देता हूँ, ये क्या करेगा, display number of total number of days, total number of days in this month, या फिर इन करंट मंथ भी लिख सकता था मैं यहाँ पे। एक बार मैं यहाँ जाता हूँ और रिफ्रेश करता हूँ और यहाँ पे देखिए ये इस ये नवंबर में 30 दिन होता है तो ये मेरे को 30 रिटर्न कर रहा है, ठीक है। उसी प्रकार से हम ये भी चेक कर सकते हैं कि अभी जो साल चल रहा है वो लीप ईयर है या नहीं है। उसके लिए हम लोगों को कैपिटल एल का यूज़ करना पड़ता है और कैपिटल एल लिखने के बाद में यहाँ पे अगर मैं लिखूं to check year is leap year और नॉट, और साथ ही साथ मैं बता दूं कि अगर लीप ईयर होगा, अगर लीप ईयर होगा तो ये वन रिटर्न करेगा और नहीं तो ये मेरे को जीरो रिटर्न करेगा। अगर लीप ईयर नहीं होगा तो ये क्या रिटर्न करेगा, जीरो। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, लीप ईयर रहेगा तो वन रिटर्न करेगा और नहीं तो ये जीरो रिटर्न करेगा, ठीक है। तो अभी अगर मैं यहाँ जाऊँ और रिफ्रेश कर दूँ और फिर मैं आप लोगों को नीचे ले जाऊं तो देखिए ये जो साल चल रहा है ये लीप ईयर नहीं है 2021, इसीलिए ये मेरे को जीरो रिटर्न कर रहा है। अगर लीप ईयर होता तो ये मेरे को वन रिटर्न करता।
अब ये सारा चीज़ यूज़ करके हम लोग डेट को डिस्प्ले करवा सकते हैं। यहाँ पे ये लास्ट में दिखा देता हूँ एक छोटा सा, मतलब ये सारा चीज़ बोले थे सिर्फ ऊपर में जो हम लोग लिए हैं ना उसी को यूज़ करके मैं यहाँ पे एक तो डेट प्रिंट करूँगा। मैं यहाँ पे लिख लिखूँगा डी, फिर यहाँ जो सिंबल देना चाहते हैं वो दे दीजिए। उसके बाद मैं यहाँ पे लिख देता हूँ कैपिटल एफ, उसके बाद मैं यहाँ पे लिख देता हूँ वाई, और अभी मैं यहाँ पे रिफ़्रेश करता हूँ और रिफ़्रेश करने के बाद अगर मैं आपको नीचे लेके जाऊँ तो देखिए यहाँ पे इस प्रकार से अभी एक डेट प्रिंट हो रहा है। उसी प्रकार से आप जिस तरह का फॉर्मेट का, जो फॉर्मेट का डेट प्रिंट कराना चाहते हैं तो ये सब यूज़ करके आप प्रिंट करवा सकते हैं। I hope कि आप सबको मेरा आज का ये क्लास अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा हो तो मेरे इस वीडियो को लाइक करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।